जैश्री महांकाल टब सहीं नहीं कर पाते हैं तो वो कोन लोग हैं उनके क्या क्या संकेत हैं उनके क्या क्या गल्ट तरीकें आपको किस तरह से वो अपने जाल में फासाएंगे वो सभी पर 3 मि mutете 20 going के वीडियो में बात करेंगे और इस बात का करने का subject क्यहें वो इसी निम्हत्पूर्ण है कि इससे आप एक बड़ी से बड़ी परिशानी से बस सकते हैं और एक बहुत बड़े तकलीफ से आप बाहरा सकते हैं पस मेरा इस वीडियो को बनाने का उद्देश यही है कि आपको एक सही और सकारतमुन जानकरी प्रदान की जाए अगर आपन कमेंट्स में लिखे जैशु शुम्बो हर हर महादेव और भोले नात का कोई एक नाम जरूर लिखें दोस्तों सबसे पहले तो वो लोग आते हैं जो लोग आपको आपकी बाते या किसी अन्नी की बाते चुगली करते हैं ऐसे लोगों से इसलिए मैं साउधानी रहने के लि प्रूस उइसे लोग हमेशा एक बड़े विवात को जन ले देते हैं जिसमें हमारी गलती होती नहीं और बहुत जादा हत तक बढ़ी जाती है यामतुर बहुत सरे जातकों के साथ मैंने देखा है और बहुत सारे जातकों निस विश्य को फेस किया है तो ऐसे लोगों से हमें सावधान रेना है, यह लोगों का जो संकेत है वो यह है कि वो आप से मीठी-मीठी बाते करेंगे, वो आपको किसे अन्ने के बारे में चीज़े आपको बाते बताएंगे कि ऐसा है, यह है, वो है, और वो आपके जो विचार है उस विशे पर जो भी अपने एक positive way में कहा और उसको वो अपने तरह से करके सामने वाला जो विक्ती है उसको कह देने इस वज़े से कई बार परिशानिया हमारी बढ़ जाती है हमारा कोई लेना देना होता ही नहीं और चीजे इस तरह की घटी थो जाती है दूसरे वो लोग जिन लोगों की नियत स चीज़े जाती है नहीं जाती है तीसरे वो लोग जो नशाया बर्सन करते है नसा और विसन कभी करके न जाना चाहिए इसे घर में दड़िता अशुब लक्षमी आती और घर में तनातनी अशांती का माहूल फैलता है जिसे कि हमारा एक कुशाल परिवार जो है तकलिफों में पढ़ जाता है चोथे लोग वो हैं जो लोग आपको करज के लिए प्रोचाहिद करते हैं करज इस दुनिया में इस कल्यूग में मानता हूं मिडिल क्राज बिना करज के कुछ नहीं कर सकता है पर करज जो है जितने हो शकता है उसे बहुत कम लिया जाए रागे बढ़ा जाए तो करज जो है उससे भी साउधाना में रहना चाहिए अच्छे लगो लाइक करें और नहीं हो है